हेलो स्टूडेंट, तो आपका मेरे YouTube channel complete Fizix में पुनः वेलकम है। तो हम लोग प्रायिकता चैप्टर पढ़ रहे थे क्लास बारह का, जिसमें हम लोग सह प्रतिबंध प्रायिकता के बारे में स्टडी कर लिए थे, उसका फार्मूला कैसे डिराइव होता है, उसका कैसे थ्योरी से कैसे फार्मूला डिराइव किया गया था, क्या चीजें होती हैं, पहले पार्ट में हम लोग पढ़ चुके थे फर्स्ट वीडियो में। और क्लास ट्वेल्थ के इलेवेंथ के भी थोड़ी सी चीजों को समझे थे। तो हमने फर्स्ट पार्ट प्रायिकता का फर्स्ट पार्ट में हमने पढ़ा था क्लास ट्वेल्थ की सह प्रतिबंध प्रायिकता के बारे में पढ़ा था कि जब कोई घटना पहले हो चुकी हो और उस घटना के रिस्पेक्ट में किसी अन्य घटना की प्रायिकता निकालते हैं तो उसे बोलते हैं सह प्रतिबंध प्रायिकता। वो दो घटना में से कोई एक घटना पहले ही घटित हो चुकी होती है, उसका फार्मूला डिराइव किए थे, उससे क्वेश्चन लगाए थे, उसकी थ्योरी पढ़े थे। यहाँ पर हमारा उसमें पांच क्वेश्चन तक भी हम लोग एनसीईआरटी से लगा लिए थे, विथ एग्जाम्पल सहित लगाए थे। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा है, तो आज हम तेरह पॉइंट वन प्रश्नावली के क्वेश्चन सिक्स से स्टार्ट कर रहे हैं। क्वेश्चन है, एक सिक्के को तीन बार उछाला गया, एक सिक्के को तीन बार उछाला जाए या तीन सिक्के को एक बार उछाला जाए, बात एक ही होता है। तो मान लीजिए तीन सिक्के को एक बार उछाला गया या तीन बार उछाला गया, तो पहली बार हेड आया, दूसरी बार भी हेड आया, तीसरी बार भी हेड आया। अभी हम बता रहे हैं sample space कितने बनेंगे। फार्मूला बताए थे टू के पावर एन होता है सिक्के के लिए, तो तीन बार उछाला गया तो दो के पावर तीन कितना बनेंगे, आठ। तो दूसरा बार हेड हेड, तीसरे बार में टेल आ गया। फिर, फिर मान लीजिए पहला पे हेड आ गया, दूसरा पे टेल आ गया, तीसरा पे हेड आ गया, फिर पहले पे टेल आ गया, दोनों पे हेड आ गया, ये हो गया। या तीनों पे टेल आ गया, या दोनों पे टेल और तीसरे पे हेड आ गया, या पहले पे टेल दूसरे पे हेड तीसरे पे टेल आ गया। कितने बन गए, एक दो तीन चार पांच छह सात। एक और कोई बनेगा, देखिए टी एच एच हो चुका है, टी एच टी हो चुका है, H T T, H T T नहीं है, तो एच टी टी ये आपका हो गया। तो ये तो नॉर्मली कुल समष्टि है। पहला क्वेश्चन क्या है कि ई तीसरी उछाल पर चित्त आ रहा है, ई में कितनी समष्टि बनेंगी, तीसरी उछाल पर चित्त आ रहा है। तीसरी उछाल पर चित्त मतलब कि तीसरा है हमारा हेड, तीसरा हेड होना चाहिए बस। तो तीसरा हेड एक ये हो गया एच एच एच, यह नहीं है, एक ये हो गया एच टी एच, एक ये भी हो गया टी एच एच, ये हो नहीं सकता है, तीसरी उछाल पर टी है, एक ये हो सकता है टी टी एच, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, क्योंकि तीसरी उछाल पर इसमें टेल है। तो तीसरी उछाल पर चित्त के कितने कंडीशन बन रहे हैं, तीन। और पहला, पहला सवाल लगा रहे हैं हम लोग। और एफ क्या है?
दोनों उछालों पर चित्त, पहली दोनों उछालों पर चित्त, तो पहली दोनों उछालों पर चित्त एक यह है, पहली दोनों उछालों पर चित्त एक यह है, यह है नहीं क्योंकि दूसरी टेल हो गई, ये भी नहीं है, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं है, क्योंकि पहली दोनों उछालों पर चित्त होनी चाहिए, हेड हेड होना चाहिए, तो ये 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 नहीं है, तो कितना बन गया ये आपका। अगर हम लोग निकाल रहे हैं पी ई बाई एफ, तो डायरेक्ट अगर थ्योरी वाइज देखा जाए तो एफ घटित हो चुका है, मतलब ये हो चुका है, तो इसके बाद ई घटित होने की प्रायिकता, मतलब इसमें ये हो चुका है, मतलब ये ये है एच एच हो चुका है और एच टी एच, एच देखिए एच एच हो चुका है, एच एच टी इसमें है ही नहीं एच एच टी, तो एफ घटित हो चुका है, मतलब कि दोनों उछालों पर चित्त आ चुका है। इसमें दोनों उछालों पर चित्त क्या है, पहले दोनों उछालों पर चित्त एक ये है, बस यही है। और इसमें कितना है, पहले दोनों उछालों पर चित्र ये भी है और ये भी है, तो आंसर कितना होगा दो। और उसमें केवल केवल कौन कंडीशन है, तीसरी उछाल पर चित्त का, देख लीजिए इसमें से, इसी में से देखना है कि तीसरी उछाल पर भी क्या आनी चाहिए, चित्त आनी चाहिए। तो तीसरी उछाल पर चित्त केवल किसमें आ रहा है, एक ही कंडीशन है, तो एक आ गया आंसर इसका एक बट्टा दो। हम बताए थे आपको थ्योरेटिकली कि जो आपका नीचे होता है उसी में देखना होता है ई को, तो नीचे यानी एफ वाला क्या है, यही दो कंडीशन बन रही है, तो इसी में देखना है ई को कि तीसरी उछाल पे भी क्या आनी चाहिए, चित्त। तो तीसरी उछाल पे चित्त केवल इसी में आ रहा है, इसमें नहीं आ रहा, इससे तो कोई मतलब ही नहीं है हमको, केवल एफ में देखना है तीसरी उछाल पर चित्त आनी चाहिए। तो तीसरी उछाल पर चित्त यही ना है, ये तो है नहीं, तो एक बार आ रहा है, टोटल कॉम्बिनेशन कितना हो रहा है दो, तो एक बटा दो हो गया। ये तो बाई थ्योरी हो गया, लेकिन थ्योरी से एग्जाम हमको लगाना नहीं होता है, हमको लगाना होता है फार्मूले से। तो अगर अब हम आगे चलें तो हमको निकालना है सबसे पहले ई इंटरसेक्शन एफ। तो दोनों में क्या कॉमन है, दोनों में एच कॉमन है, एच एच एच, और एच एच टी इसमें है नहीं, तो केवल ये इंटरसेक्शन है दोनों का। फिर अब हमको निकालना है पी ई, क्या निकालना है पी ई, फिर निकालना है पी एफ, और फिर निकालना है P E intersection F. P E मतलब कितने घटना है, एक दो तीन चार, और टोटल ये समष्टि कितनी है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो ये हो गया टोटल समष्टि कितनी है आठ, और उसमें कितने पॉसिबल संभावना है चार, कितना आंसर आ गया एक बट्टा दो। पी एफ कितनी है दो, और टोटल समष्टि कितनी है आठ, कितना हो गया एक बट्टा चार। पी ई एफ की एक है, टोटल कितना है आठ, तो ये हो गया एक बट्टा आठ। अब हम देखेंगे फार्मूले के हिसाब से पी ई बट्टा एफ का फार्मूला क्या होता है। तो पी ई बट्टा एफ का फार्मूला होता है, नीचे हो गया पी एफ, अब बट्टा में ऊपर हो गया पी ई इंटरसेक्शन एफ। तो पी इंटरसेक्शन एफ का मान हो गया आपका एक बट्टा आठ और एफ का मान हो गया आपका एक बटा चार, तो चार चला गया यहाँ पर, ये चला यहाँ पे, तो चार बटा आठ, तो इससे भी आपका आंसर आ गया एक बटा दो, जो थ्योरी से भी आया था। तो इस तरह से क्वेश्चन लगेंगे। अब दूसरा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, उससे पहले थोड़ा इंक भर लिया जाए क्योंकि क्लियर चल नहीं रहा है। तो दूसरा क्वेश्चन क्या है, न्यूनतम दो चित्त। देखिए ये सब मिटका दे रहे हैं, अब समष्टि नहीं मिटकेगी क्योंकि ये एक सिक्का तीन बार उछाला गया कि समष्टि यही है, प्रतिदर्श समष्टि, sample space. अब दूसरा क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि ई न्यूनतम दो चित्त, तो ई क्या है, इस बार ई के समुच्चय क्या बनेंगे, न्यूनतम दो चित्त, कम से कम दो चित्त आने चाहिए, अधिक से मतलब नहीं है, कम से कम दो चित्त होने चाहिए। ये कम से कम दो चित्त इसमें भी है, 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 लेकिन इसमें दो चित्त नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं है। तो कितने बन गए, H H H, H H T, H T H, T H H, कम से कम दो चित्त। एफ देखिए अधिकतम दो चित्त, अधिकतम दो चित्त, अधिक से अधिक दो ही चित्त होने चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होने चाहिए। कम कुछ भी हो सकता है लेकिन अधिक से अधिक दो चित्त। इसमें अधिक से अधिक दो चित्त नहीं है क्योंकि इसमें तीन हो गया तो ये नहीं है। अधिक से अधिक दो चित्त है ये एच एच टी, इसमें भी अधिक से अधिक दो ही चित्त है एच टी एच, इसमें भी अधिक से अधिक दो ही चित्त है टी एच एच, इसमें भी अधिक से अधिक दो चित्त, यानी न्यूनतम कुछ भी हो जीरो चित्त है, लेकिन ये इस कंडीशन को फॉलो कर रहा है। अधिक से अधिक दो चित्त होने चाहिए, कम से कम कुछ भी हो, ना हो उससे कोई मतलब नहीं है। तो ये रहेगा टी टी टी, ये भी रहेगा एक चित्त है टी टी एच, ये भी रहेगा टी एच टी और ये भी रहेगा एच टी टी। अधिक से अधिक दो चित्त, इसका मतलब है उससे कम कुछ भी हो, जीरो हो तो नहीं चलेगा, चलेगा वो, लेकिन मैक्सिमम कितने चित्त होने चाहिए, दो हेड होने चाहिए। तो कितने हो गए, सात, एक दो तीन चार पांच छह सात। अब हम कहे हैं कि यह हो चुका है, यानी यह हो चुका है, तो इसी में देखना है हमको, यह देखना है। तो इसमें यह देखना है, यह मतलब क्या देखना है, कम से कम दो चित्त, कम से कम दो चित्त मतलब ये, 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 उसका से ये नहीं है, ये नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, क्योंकि इसमें एक भी चित्त नहीं है, इसमें एक है, इसमें भी एक है, इसमें भी एक है, लेकिन कम से कम कितना देखना है, दो। तो आंसर कितना हो गया, कितना बार आ रहा है, दो बार, कितना बार आ रहा है, दो बार। टोटल कितना है, एक दो तीन चार पांच छह सात, तो इसका आंसर हो गया दो बट्टा सात बाई थ्योरी। बट हमको बाई थ्योरी नहीं लगाना है, हमको लगाना है, अच्छा एक और है ना, एक और ये भी, ये भी है, तीन है तो तीन बटा सात होगा, हमको लगाना है बाई फार्मूला, तो बाई फार्मूला भी लग जाएगा, उसमें क्या दिक्कत है, सब आपको बता ही दिए हैं, पहला पार्ट देख लीजिए, सब क्लियर हो जाएगा। बहुत ही अच्छा चैप्टर है, बहुत मजेदार चैप्टर है अगर आप पढ़े हैं प्रायिकता तो।
हमारी पहले वीडियो पढ़े हैं तो जाके पढ़िए। अब हम लोग निकालेंगे पीई, पहले दोनों का हम लोग निकाल लेंगे इसका इंटरसेक्शन। तो ये देखिए इसमें नहीं है, कहीं है नहीं है, कॉमन पार्ट होता है दोनों का, यह इसमें है, यह है, यह भी है, यह है, यह भी है, ये है, बस इतने ही तीन कॉमन पार्ट हैं बस। तो इसे हो जाएगा आपका H H T H T H T H H, दोनों का कॉमन पार्ट निकल गया। अब सबकी प्रायिकता निकालिए, पी ई निकालिए, तो ये कितना है एक दो तीन चार, टोटल कितना है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो चार अपन आठ। पी एफ निकालिए, इसका इससे निकालते हैं तो सात बार है ये, इसमें भी आया होगा सातों बार, तो ये हो गया कितना है इसमें आठ, तो सात अपान एट, ये कितने हैं तीन, तो पी ई इंटरसेक्शन एफ निकालेंगे तो तीन बटा आठ हो जाएगा। हमको क्वेश्चन में क्या निकालना है ई बटा एफ, तो पी ई बटा एफ का फार्मूला क्या होता है, ऊपर होता है union intersection, P intersection F और बटा में P F. P intersection F का मान कितना है तीन बटा आठ, अब पी एफ का मान कितना है सात बटा आठ, कट गया, आंसर आ गया तीन अपान सात, जो बाय थ्योरी भी आया था। तो दूसरा क्वेश्चन भी हो गया। अब तीसरा क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो अधिकतम दो पट, अधिकतम दो पट इवेंट ई क्या है, अच्छा वो तो यस मिट गया, लिख लीजिएगा उसी पहले वाले से आठ जो बनना था। अधिकतम दो पट क्या क्या था, एच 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 था, जल्दी जल्दी लिख दिया जाए। फिर एच एच टी था, फिर एच टी एच था, फिर टी एच एच था, फिर टी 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 था, फिर टी टी एच था, फिर टी एच टी था। कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक कोई और देखिए, टी एच एच है, H T T, हम्म H T T नहीं है, तो एच टी टी, इतने बन गए हमारे। तो इसमें हमको इवेंट जो है पहला ई दो पट, अधिकतम दो पट, ज्यादा से ज्यादा दो पट, उससे अधिक दो पट होने नहीं चाहिए, कम से कम कुछ भी हो सकता है, उससे नहीं, दो पट टेल, दो टेल चाहिए। तो ये आपका हो सकता है क्योंकि इसमें एक भी टेल नहीं है, अधिकतम दो पट, दो से अधिक पट नहीं होने चाहिए, जैसे यह नहीं होना चाहिए, इसको छोड़ के सब होगा। तो ये लिख लीजिएगा H H H H H T H T H T H H T T H T H T H T T, सात हो गया। और एफ क्या है, न्यूनतम एक पट, एक ही पट होना चाहिए, उससे अधिक पट नहीं होना चाहिए, कम से कम एक पट होना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये हो गया, इसमें एक भी पट नहीं है।
एक पट से अधिक होना ही नहीं चाहिए। अधिकतम दो पट का मतलब दो से अधिक पट नहीं होना चाहिए, न्यूनतम एक पट मतलब कम से कम एक पट उसमें होना चाहिए। तो इसमें पट है नहीं, इसमें देखिए इसमें एक पट है नहीं, इसमें है एच एच टी, इसमें भी एक पट है एच टी एच, इसमें भी एक ही पट है एच टी एच एच, इसमें भी कम से कम एक पट है, अधिक से अधिक कुछ भी उससे नहीं मतलब है। टी टी टी, इसमें भी न्यूनतम एक पट है टी टी एच, इसमें भी एक पट है कम से कम टी एच टी, इसमें भी एक पट है कम से कम, अधिकतम नहीं होनी चाहिए। अधिकतम एक पट दिया होता तो ये होता केवल ये, ये, ये और ये भी होता, अधिकतम एक पट। अधिकतम मतलब एक से अधिक नहीं होना चाहिए, न्यूनतम मतलब कम से कम एक होना चाहिए, उससे अधिक कितना भी हो। तो इसमें एक भी पट नहीं है, उसको छोड़ के बाकी सब हो गया। अब इन दोनों को हम लोग निकालेंगे कॉमन पार्ट। तो एच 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 इसमें नहीं है, देख लीजिए कहीं है, नहीं है, और टी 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 इसमें है, इसमें नहीं है, बाकी छोड़ के सब कॉमन है। ये आपको मिल गया, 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 ये मिल गया, तो बाकी सब कॉमन है। तो H H T H T H T H H T T H T H T H T T. अब सबका हम लोग निकालेंगे, इसका हम निकालेंगे प्रायिकता। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, टोटल कितना है आठ। फिर निकालेंगे एफ का, तो ये भी सात है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। फिर इसका निकालेंगे पी ई इंटरसेक्शन एफ का, तो ये कितना है एक दो तीन चार पाँच छः, और टोटल कितना है आठ, तो छः बट्टा आठ। अब हम फार्मूला लगा देंगे पी ई बाई एफ, तो पी ई बाई एफ कितना हो जाएगा, पी ई बट्टा में पी ई, <coughs> यह हो गया फार्मूला। तो पी ई इसका मान है छः बट्टा आठ, अब बट्टा में पी ई का मान कितना है, पी एफ का मान कितना है सात बट्टा आठ, तो आठ से आठ कट गया, आंसर कितना आ गया छह बट्टा सात। थ्योरी से लगा हो तो देख लीजिए, इसी में देखना होता, इसी में देखना होता ये चीज कि न्यून अधिकतम दो पट, अधिकतम दो पट का मतलब ये नहीं होगा क्योंकि इसमें तीन पट हो गया। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात में केवल हमको मिल रहा है तीन चार पाँच छः, तो छः बट्टा सात हो गया, बाई थ्योरी भी हो गया। तो क्वेश्चन नंबर छः हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवंथ भी इसी टाइप का है, उसको पहले हम लिख दे रहे हैं, फिर आप उसको कीजिए। तो अगला क्वेश्चन है, इसमें भी आपको पी ई बाई एफ ही निकालना है।
तो ये क्वेश्चन है आपका सेवंथ। तो दो सिक्के को एक बार उछाला गया, इसका मतलब समष्टि क्या बनेगा इसमें, हेड हेड, यही जो बनाए हैं, हेड टेल, टेल हेड और टेल टेल। ई घटना क्या दिया, एक सिक्के पर पट प्रकट होता है। एक सिक्के मतलब केवल एक सिक्के, या कम से कम एक, कम से कम नहीं होगा, कम से कम दिया रहेगा। एक सिक्के मतलब केवल एक सिक्के पर। अब पहला एक सिक्के और पहला सिक्का में अंतर है। एक सिक्के मतलब किसी भी एक सिक्के पर केवल क्या प्रकट हो, पट। तो ये तो एक सिक्के पर दोनों पे हो गया, इस पे तो एक भी सिक्के पर नहीं है, इसमें एक सिक्के पर है, इसमें भी एक सिक्के पर है, इसमें दोनों पर है, तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, इसमें केवल क्या है, एच टी है और क्या है, टी टी है। अगर यही दिया होता कि पहले सिक्के पर क्या हो, पट प्रकट हो, पहले सिक्के पर पट प्रकट हो, इसका मतलब हो गया यह नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, क्योंकि पहले सिक्के पर हेड है, यह केवल होगा, और ये भी नहीं होगा क्योंकि अगर एक सिक्का केवल दिया हो, कम से कम दिया हो, तो ये हो सकता है। समझ गए, पहले सिक्के और एक सिक्के में अंतर है। अगर पहले सिक्के पर दिया होता, पट प्रकट होता, तो ये वाला नहीं होता, क्योंकि पहले सिक्के पर क्या है, हेड है, चित्त है, तो ये हो गया ई। यहां पर एफ हो जाएगा, एक सिक्के पर चित्त दिखाना है, तो चित्त मतलब हेड होता है, तो ये हो गया एच टी और ये हो गया टी एच। इसमें ये वाला थोड़ा मिस्टेक हो गया, टी एच होगा क्योंकि दोनों पे हो गया है, ठीक है, दोनों सेम हो गए तो, तो इसका हम लोग फिर इसका निकालेंगे यूनियन, तो ई यूनियन एफ यूनियन का इंटरसेक्शन, तो दोनों कॉमन है तो दोनों होगा, एच टी होगा और टी एच होगा। फिर इसकी प्रायिकता निकालेंगे पी ई की, तो दो संभावनाएं हैं अनुकूल और चार टोटल संभावनाएं हैं, कितना हो गया एक बट्टा दो। इसमें निकालेंगे तो पी एफ कितना हो जाएगा, कितनी अनुकूल संभावना है दो बट्टा चार, तो ये भी कितना हो गया एक बट्टा दो। फिर इसका हम लोग निकालेंगे प्रायिकता, तो पी ई इंटरसेक्शन एफ निकालेंगे तो प्रतिकूल संभावना कितनी है दो, टोटल संभावना कितनी है चार, तो ये भी कितना हो गया एक बट्टा दो। तो निकालेंगे हम लोग पी ई बाई एफ, तो पी ई इंटरसेक्शन एफ बट्टा में पी एफ, तो ये हो गया हाफ, ये हो गया हाफ, तो ये कट गया, कितना आ गया एक, यानी ये तो निश्चित घटना है। हम लोग क्या देखते हैं, एफ में देखते हैं ई की probability, जब एफ घटित हो चुका है तो एफ में देखते हैं ई की probability, तो एफ में ई ही है, यानी ये श्योर इवेंट है, श्योर इवेंट की probability कितनी होती है एक। अब इसमें आ जाइए, ई पर कोई पट प्रकट नहीं होता है, ई मतलब कोई पट प्रकट नहीं होता है, तो ई हो गया आपका कोई पट, पट मतलब टेल नहीं प्रकट हो रहा है, यानी हेड हो सकता है, तो एच एच बस, क्योंकि इसमें पट प्रकट हो रहा है। और दूसरा है कोई चित्त प्रकट नहीं होता है, पट मतलब क्या होता है, पट मतलब टेल होता है, ठीक है, कोई चित्त, तो ये हो गया एच एच।
इन दोनों में कुछ कॉमन है नहीं, तो इन दोनों में कुछ कॉमन ही नहीं है, तो ई इंटरसेक्शन एफ का मान क्या हो गया, फाइव। अब इसकी probability निकाल लेंगे तो पी ई का मान हो गया एक और चार है तो एक बट्टा चार, पी एफ निकाल लेंगे तो हो जाएगा एक बट्टा चार ए भी हो गया। इसकी probability निकालेंगे तो जब कुछ कॉमन ही नहीं इसमें से, यानी जीरो है, तो पी इंटरसेक्शन एफ का मान कितना आ गया, जीरो। कितना आ गया, जीरो, कुछ भी कॉमन नहीं है क्योंकि यह कुछ है नहीं इसमें, फाइव है मतलब इम्प्टी सबसेट है, तो जीरो और बट्टा चार यानी जीरो हो जाएगा। तो यही फार्मूला लगाएंगे पी ई बट्टा एफ का, तो ये हो जाएगा P E union F intersection F बट्टा पी एफ, तो ये हो गया जीरो बट्टा पी एफ का मान रख देंगे। एक तरह से और देख सकते हैं, एफ में देखते हैं ई, तो एफ में ई है ही नहीं, एफ में जब ई है ही नहीं तो यह इम्पॉसिबल इवेंट हो गया। इम्पॉसिबल इवेंट की प्रायिकता कितनी होती है, जीरो। तो आपको क्लियर हो गया सतवां क्वेश्चन। अब हम लोग का आठवां क्वेश्चन है, उसको हम लोग लगाते हैं। तो इसमें देखिए एक पास्ते को तीन बार उछाला गया, एक लूडो की गुट्टी को तीन बार उछाला गया, तो एक लूडो गुट्टी कितना होता है, छह, तीन बार डाला उछाला गया मतलब कि एक एक एक, तीनों हो सकता है एक एक आ जाए, या एक पे एक, दो पे एक आ गया, एक पे दो आ गया, ऐसे एक एक तीन, ऐसे एक एक चार, एक एक पांच, एक एक छह। तो इस तरह टोटल कितने बनेंगे, छत्तीस पॉसिबल नंबर बनेंगे। तो ये हमारा समष्टियों की संख्या कितनी हो गई, छत्तीस हो गई। नहीं नहीं, समष्टियों की संख्या कितनी हो गई, तीन बार उछाला गया है ना, तो फिर ऐसे बनाते जाएंगे, तो एक से फिर बनाएंगे तो एक एक एक, फिर एक यहाँ पे दो करते जाएंगे, चेंज करते जाएंगे। इसका फार्मूला होता है छह के पावर यन होता है, जितना बार उछाला जाए, तो यन तीन बार उछाला गया है तो छह इंटू छह इंटू छह कितना समष्टि हो गया, दो सौ सोलह। अब ई क्या कह रहा है, ई कह रहा है कि तीसरी तीसरी उछाल पर चार प्रकट हो, तीसरी उछाल पर एक चार प्रकट हो, यानी पहला एक एक हो गया, फिर चार, फिर एक यहाँ कुछ भी हो गया, मान लीजिए इसको चेंज कर दिए, पांच कर दिए, यहाँ चार कर दीजिए, यहाँ एक छह कर दीजिए, चार कर दीजिए, यानी इसको बढ़ाते जाइए, एक से दो कर दिए, इसको तीन कर दिए, फिर एक से इसको चार कर दिए, चार कर दिए, एक पांच चार, एक छ चार, इतने होंगे, इसी तरह बनेंगे। एक को चेंज किए हैं, एक दो तीन चार किए हैं, फिर इसको चेंज कीजिए इसी तरह, तो ये हो गया दो एक चार, तीन, एक, चार, इसके साथ ऐसे चेंज करते जाएँगे तो इस तरह कितने होंगे? चूंकि इसको हमने फिक्स कर दिया, इसको हमने क्या कर दिया, फिक्स कर दिया, तीसरा को फिक्स कर दिया, तो दो बचा, तो दोनों को हम छह छह तरीके से यहाँ पर रख सकते हैं। यहाँ पे एक से छह रख सकते हैं, यहाँ पे भी एक से छह रख सकते हैं। तो जब आपको क्रमचय और संचय पढ़ाया गया था तो इसको आपस में गुणा कर दिया जाता है, तो कितना बनेंगे संचय, छत्तीस संख्या बन सकती है। ठीक है, तो एन ई का मान यहाँ से निकाल लिए, एन ई का मान कितना निकल गया, छत्तीस। इसको लिख भी सकते हैं, लिखेंगे तो बड़ा होगा, लेकिन हम अब ये निकालेंगे नंबर ऑफ ई, ई की कितनी संख्या हो गई, छत्तीस। अब देखते हैं एफ, तो एफ क्या है कि पहली दो उछालों पर छह और पांच हो, यानी पहली और दूसरी उछालों पर छह और पांच हो, तीसरी से कोई मतलब नहीं है। तो एक हो सकता है छह पांच, फिर छह पांच, इसको ऐसे लिखिए छह पांच एक, फिर इसे लिखिए छह छह पांच दो, फिर छह पांच तीन, और फिर छह पांच चार, और फिर छह पांच पांच, और फिर छह पांच छह। तो इतनी संभावनाएं बन रही हैं एफ की। तो हम लोग क्या देखते हैं, एफ में ई को देखते हैं। तो इस एफ में इस ई को देखना है। पहले हम लोग निकालेंगे पीई, पहले हम लोग क्या निकालेंगे, पीई। तो कितने हैं ये, छत्तीस, टोटल कितना, दो सोलह, तो ये हो गया छत्तीस बटा दो सौ सोलह, कितना बार कट गया, छह बार में। फिर निकालेंगे पीएफ, तो पीएफ में कितने हैं, पीएफ में आपके हैं एक दो तीन छह, टोटल कितना है दो सौ सोलह, कितना बार कट गया ये छह बार में, तो ये छत्तीस बार में कट गया। अब हम निकालेंगे पी ई एफ, तो इसमें और इसमें ये कितने कॉमन चीजें होंगी, चार वाले केवल कॉमन होंगे, ये बस कॉमन होगा इसमें, बस यही कॉमन होगा, बाकी तीन तो इसमें होगा ही नहीं, क्योंकि लास्ट में हमको चार ही रखना है, तो लास्ट ये सब कॉमन नहीं होगा, तो कितना होगा, केवल एक होगा, नंबर ऑफ पी ए जो होगा, या ये जो कह सकते हैं कि इसका probability निकाल रहे हैं तो एक बट्टा में टोटल कितना है, पहले ये निकाल लिए तो ये निकाल दिए, ई इंटरसेक्शन एफ निकालें तो क्या निकला, छह पांच चार, कितने हो गए एक, तो इसका पी निकालेंगे एक बट्टा टोटल कितना है तो सोलह, तो एक बटा दो सोलह निकल गया। अब फार्मूला रख दीजिए, तो फार्मूला में आप लोग रख ही लेंगे, पी ई बटा एफ निकालना है तो P E union F intersection F और पी एफ, तो इसका मान एक बटा दो सोलह है और पी एफ का मान कितना है एक बटा छत्तीस, तो छत्तीस चला गया यहाँ पे, चला गया यहाँ पे, तो एक बटा छत्तीस बटा दो सौ सोलह हो गया, छत्तीस दो सोलह कितना कट गया छह बार में, तो आंसर आ गया एक बटा छह। इसको एक बार और सही से लगा दिया जाए साफ साफ इसको।
तो पासे को जब उछालते हैं तो पृष्ठ यस की संख्या कैसे निकलती है? छह इंटू छह इंटू छह से, यानी छह के पावर तीन, तीन बार उछाला गया है तो दो सौ सोलह एलिमेंट निकलेंगे, दो सौ सोलह अवयव, ठीक है, यस में, नंबर ऑफ यस में। अब हम लोग देखेंगे ई, ई मतलब तीसरी उछाल पर चार लाना है, तीसरी उछाल पे क्या लाना है? चार। क्रमचय, क्रमचय से हम देखेंगे तीसरी उछाल पे क्या आना है? चार। अब यहाँ पर आप भर सकते हैं एक से कहां तक? छह तक, और यहाँ पे भर सकते हैं एक से छह तक, तो छह संख्या यहाँ पर और छह संख्या यहाँ पर, तो कुल कितने संख्या भर दिया गया? छत्तीस। यानी कि जब हम एन ई निकाल रहे हैं तो ई कितने हो सकते हैं? छत्तीस। ई समुच्चय में कितने संख्या हो सकते हैं? छत्तीस। फिर हम निकालेंगे एन एफ, पहली दो उछालों पर फिक्स कर दिया गया छह और पांच, पहला पे छह है, दूसरा पे पांच है, तीसरा कहां से कहां रख सकते हैं? एक से छह तक, तो केवल छह बच रहे हैं, किसी से गुणा करना ही नहीं है इसमें, क्योंकि ये तो फिक्स कर दिया गया, तो इसमें कितने हो रहे हैं? छह। अब हम लोग देखेंगे इन दोनों में क्या कॉमन है, तो इसको बना लीजिए, यानी एफ को आप बना लीजिए, एफ समुच्चय को आप बना लीजिए, क्योंकि ये छोटा है, बन जाएगा। तो ये हो जाएगा छह पांच एक पहला, फिर छह पांच दो, फिर छह पांच तीन, ऐसे होता रहेगा, छह पांच तीन, छह पांच चार, छह पांच पांच, और फिर छह पांच छह। इसमें क्या कह रहा था, इसमें लास्ट में चार आना चाहिए, लास्ट में क्या आना चाहिए? चार, बाकी से मतलब ही नहीं है। तो अब आप बाई थ्योरी अगर लगाएं तो इसमें इसको खोजना है, इसमें इसको खोजना है, तो ये कहीं ना है जिसमें लास्ट में चार है, ये वाला एक है, टोटल कितना है? छह, तो आंसर डायरेक्ट निकल गया एक बटा छह, आंसर डायरेक्ट निकल गया इसका। लेकिन बाई फार्मूला अगर लगाना चाह रहे हैं तो भी निकल जाएगा। तो हम लोग निकालेंगे पीई, तो पीई में कितने संख्या है? छत्तीस, टोटल कितना समष्टि है? दो सौ सोलह। पीएफ निकालेंगे तो एफ में कितने अवयव हैं? छह, एक दो तीन चार पांच छह, टोटल कितनी समष्टि है? दो सौ सोलह। फिर निकालेंगे ई इंटरसेक्शन एफ, तो ई और एफ में केवल व केवल यही कॉमन होगा, क्योंकि लास्ट में चार इसमें भी, लास्ट में चार इसमें भी है, तो केवल यह मिल रहा है छह पांच चार। इसकी प्रायिकता निकालेंगे तो एक ही अवयव है, टोटल कितने अवयव हैं? दो सौ सोलह अवयव हैं। फार्मूला रख दीजिए पी ई बटा एफ में, तो हो जाएगा पी ई बटा में पी नीचे वाला एफ, तो पी एफ के हो गया उनका दो सोलह बट्टा पी एफ का मान हो गया एक बटा एक कट जाएगा छह बार में, एक कट जाएगा आपका छत्तीस बार में, छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस चला गया यहाँ पे, चला गया यहाँ पे, छत्तीस बटा दो सोलह, आंसर आ गया छह।
अब हम लोग अपना नंबर, तो एक पारिवारिक चित्र में, एक फोटो में माता पिता और पुत्र यादृच्छिक खड़े हैं, मतलब रेंडमली खड़े हैं। मान लीजिए यहाँ माता है, यहाँ पिता है, यहाँ लड़का है, बॉय, या अल्टरनेट कर दीजिए, यहाँ बॉय हो गया, यहाँ पे एफ हो गया, मादा हो गया। ऐसे आप कितने संभावना बना सकते हैं। तो देखा जाए कितने समष्टि बन सकते हैं, sample space देखा जाए तो सबसे पहले आप बनाएंगे कि मान लीजिए यहाँ पे मदर है, यहाँ फादर है और यहाँ पे लड़का है, यस, ठीक है। पुत्र को यस से दिखाया जा रहा है या चिल्ड्रन से दिखाया जाए, यस ठीक है। बॉय से कर दे क्या, पुत्र बॉय से कर दे रहे हैं या बी से कर दे रहे हैं। तो फिर अब इसको हम लोग इसको यहाँ ला रहे हैं तो यम बी एफ हो गया, फिर यम, अब इसको यहाँ ला रहे हैं तो ये हो गया आपका एफ यम बी हो गया, फिर आपका हो गया एफ बी यम हो गया, फिर हो गया बी यम एफ हो गया, फिर हो गया बी एफ यम। कोई सेम नहीं ना है। देखिए यहाँ माता है, यहाँ पे पिता है, यहाँ पे लड़के हैं, फिर माता और पिता के बीच में लड़का आ गया, फिर माता फादर और मदर एक साथ हैं, बट यहाँ पे दाहिने ओर खड़ा था तो यहाँ पे इधर हो गया, वाई अलग हो गया, यानी ये लगभग इसी का है, बस इसको चेंज किया गया। फिर, फिर इसके बीच में लड़के को लेते आया गया, ये हो गया। फिर इन दोनों को किनारे खड़ा कर दिया गया माता पिता को, एक बार इसको राइट साइड में, इसको एक बार लेफ्ट साइड में। तो कितने संभावना बन रही है, छह संभावना। कितने संभावना, छह संभावनाएं बन रही हैं। अब हमारा घटना क्या कह रहा है, ई पुत्र एक सिरे पर खड़ा है, एक किनारे खड़ा है, चाहे वो किधर भी हो सकता है। जैसे यहाँ पे पुत्र एक किनारे खड़ा है, यहाँ पे भी पुत्र एक किनारे खड़ा है, यहाँ पे भी पुत्र एक किनारे खड़ा है और यहाँ पे भी। कितनी संभावनाएं हो रही हैं इसमें, यम एफ बी, ये भी हो रहा है एफ एम बी, ये भी हो रहा है बी एम एफ और ये भी हो रहा है बी एफ एम। ये मान लेंगे, माना एम बराबर मदर, एफ बराबर फादर, बी से बॉय, पुत्र की बात किया जा रहा है, लड़का मान लिया गया। एफ क्या है, पिता मध्य में खड़े हैं, पिता मध्य में खड़े हैं यहीं पर फादर, और एक बार यहां पर, बस। तो ये क्या हो गया, एम एफ बी और बी एफ एम। अब हम क्या है थ्योरी वाइज लगाएं तो इसमें ही इसको देखते हैं हम लोग। तो ये टोटल कितना है, F M B, B F M में ही हमको देखना है कि पुत्र एक सिरे पर खड़ा है, तो पुत्र एक सिरे पे यहां भी खड़ा है और एक सिरे पे यहां भी खड़ा है, तो कितने हैं, दो। कितने हैं, दो ही ना है, और भी हैं क्या, देख लो, देख लीजिए। चार, ठीक तो है, तो इसमें दो है और दोनों कंडीशन फॉलो कर रहा है, पुत्र एक सिरे खड़े हैं तो दो है और टोटल अवयव संख्या भी दो है, तो ये कितना निकल गया? एक, इसका आंसर आ गया एक, क्योंकि श्योर इवेंट है दोनों में आपका देखना है ई, तो पुत्र एक सिरे दोनों में खड़ा है तो इसमें से चूज किया जाएगा रैंडमली तो दोनों वही निकलेगा, तो एक यानी इसकी probability कितनी आ रही है एक। But by the way formula से लगाएंगे, सबसे पहले हम लोग निकालेंगे इन दोनों का इंटरसेक्शन, तो इन दोनों में यही दोनों कॉमन होगा, एक ये है देख लीजिए एम एफ बी एक यहाँ पर है, अब बी एफ एम एक यहाँ पे, तो ये दोनों कॉमन है, एम एफ बी और बी एफ एम एम। फिर सबकी probability निकाल लेते हैं, इसकी probability निकल गया कितना है चार, टोटल कितना है छह, चार बटा छह, दो बटा तीन, ये कितना है दो, कितनी probability है दो है, कितना टोटल है छह, कितना हो गया एक बटा तीन, यह भी कितना है दो, टोटल कितना है छह, कितना आ गया एक बटा तीन। निकालना क्या है हम बता दिए थे सब में यही निकालना है, छह से नौ तक सवाल में यही निकालना था पी बाई एफ। तो इसमें ऊपर रहेगा ई यूनियन एफ बट्टा में पी एफ, तो पी यूनियन इंटरसेक्शन कहते हैं इसे, तो एक अपान थ्री और एफ भी कितना है एक अपान थ्री, कट गया एक आ गया श्योर इवेंट, ये तो ऑलरेडी हम बता चुके थे इसको अब। तो ये हो गया नौ सवाल आपका। अब दसवां सवाल देखते हैं। सोलह सवाल हैं, सोलह क्वेश्चंस को बढ़िया से लगाया जाएगा। क्वेश्चन दस है, लिख दिया जाए फिर देखिए। तो एक काले और लाल पासे को उछाला गया है, मान लीजिए एक काला पासा है और एक लाल पासा है, तो एक से छह तक इसमें भी होता है, एक से छह तक इसमें भी होता है, तो छह इंटू छह कुल समष्टियों की संख्या कितनी हो गई छत्तीस। निकाल लिया हम, लिखेंगे नहीं, एक दो एक तीन एक चार एक पांच एक छह, फिर दो एक दो तीन दो चार दो पांच दो छह, इस तरह कितने समष्टि बनेंगे छत्तीस, तो छत्तीस इसका संख्या लिख लिया गया। फिर कह रहा है कि पासे पर प्राप्त संख्याओं का योग न होने का सप्रतिबंध प्रायिकता ज्ञात कीजिए, यानी ई है ये, ई का क्या दिया है कि पासे पर प्राप्त संख्याओं का योग न होने का, न हो, तो न होने के लिए हम लोग क्या क्या देखेंगे। क्वेश्चन में थोड़ा सा एक मिस्टेक हो गया लिखने में, नौ से अधिक दिया था, नौ से अधिक होने, जोड़ने पर दोनों में नौ से अधिक हो, तो मान लीजिए पहले पासे छह आ गया, दूसरे चार आ गया, छह चार दस, तो दस नौ से अधिक हो गया, एक हो गया ये। फिर पहले पे छह आ गया, दूसरे पांच आ गया, ये भी छह पांच ग्यारह हो गया, छह तीन होगा नहीं क्योंकि छह तीन होगा तो छह तीन नौ ही होगा, नौ से अधिक चाहिए। फिर पहले पासे पर हम मान ले रहे हैं चार है और दूसरे पासे पर छह है।
फिर हम मान ले रहे हैं कि पहले पासे पर पाँच है, दूसरे पे क्या है, छह है, छह पाँच ग्यारह। और देखा जाए कितने बन सकते हैं, एक और बन सकता है फाइव फाइव, पहले पे पांच हो और दूसरे पे भी पांच हो, लाल वाले पे और काले दोनों वाले पे, या एक काला एक लाल, तो ये पांच पांच ये हो गया। तो कितने टोटल समष्टि बने ई में, छह, यानी एन ई निकाल लेंगे तो कितना हो गया, छह, छह अवयव है। इसी तरह एन एफ देखेंगे, एन एफ करें, पहले एफ देखा जाए कितना है। यदि यह ज्ञात हो कि काले पासे पर पांच प्रकट हुआ, यानी पहले पर पांच फिक्स है, पहले पर पांच फिक्स है, पहले पर ही पांच केवल लाना है, तो पांच कितने हो सकते हैं। यदि यह ज्ञात हो कि काले पासे पर क्या प्रकट हुआ है, पांच, तो पहले पर पांच, बाकी कुछ भी, पांच का वन हो गया, फिर पांच का दो हो गया, फिर पांच का थ्री हो गया, फिर पांच का चार हो गया, फिर पांच का फाइव हो गया, फिर फाइव कमा सिक्स हो गया, ये हमारा हो गया। पहले कांच पे हमने पांच फिक्स कर दिया। अब इसकी प्रायिकता देखना है, तो इसमें यह कितने बार आया है देख लीजिए। तो इसमें आपका पहले पर पांच वाला देखिए, ये है एक पहले पांच, और एक ये है दो, और एक ये भी है, तो तीन, तो तीन बट्टा कुल कितना है इसमें, छह, एक दो तीन चार पाँच छह, तो कितना आंसर आ गया, एक बट्टा दो। एक बार रुकिए, समुच्चय में रिपीट नहीं होता है, ये नहीं होगा, बल्कि एक होगा छह कामा छह होगा, मिस्टेक हो गया है, ये क्या होगा, छह कामा छह। तो छह कामा छह का मतलब हो गया, अब इसमें गिना जाए तो पहले पर पांच हो और दोनों का जोड़ने पर नौ से अधिक हो, तो पहले पर पांच इसमें केवल एक ही बार आया है, टोटल कितनी संख्या है, एक बार यहां पर आया है और एक बार यहाँ पे आया, कितने बार आया, दो बार, टोटल कितना है छह, तो ये हो गया दो अपान छह, कितना आंसर आ गया एक बटा तीन। इसको लगा दिया जाए सवाल के हिसाब से तो पी ई निकाल लिया गया, तो एक दो तीन चार पाँच छह, छह बटा टोटल कितना है छत्तीस, कितना आंसर आ गया एक बटा छह। फिर निकाल लिया जाए पी एफ, तो टोटल इसमें भी कितना है छह बटा कितना है छत्तीस, तो ये हो गया एक बटा छह, ये भी हो गया। फिर निकाला जाए दोनों का इंटरसेक्शन, तो इसमें से इसमें देखिए कॉमन क्या है, फाइव कमा छह वाला होगा और फाइव कमा फाइव वाला होगा, बस दो चीज कॉमन है, फाइव कमा फाइव और फाइव कमा सिक्स। अब हम लोग इसका निकालेंगे probability, तो ये हो जाएगा दो है, टोटल कितना है छत्तीस, दो बटा छत्तीस, तो कितना हो गया एक बटा अठारह। तो इसका निकाल लीजिए पी ई अपान एफ से, तो ये हो जाएगा P E intersection F अपान में पी एफ, तो पी इंटरसेक्शन एफ का मान आया है एक बटा अठारह, अपान में पी एफ का मान कितना आया है एक बटा छः, तो छः चला गया यहाँ पे, चला गया यहाँ पे, तो छः अपान अठारह, तो आंसर कितना आ गया एक बटा तीन आंसर आ गया।
समझ आ गया आप लोग को? दूसरा क्वेश्चन है, उसको आप स्वयं हल कर लीजिएगा इसी तरह से। हम लोग अगला क्वेश्चन चलते हैं, इलेवंथ क्वेश्चन लिख दे रहे हैं, फिर लगाया जाएगा। तो अगला क्वेश्चन है, एक न्याय पासे को, न्याय पासा मतलब उसमें एक से छह तक है, कोई छेड़छाड़ नहीं किया गया है, उछाला गया है, घटनाओं ए ई एफ और जी आ गया है के लिए निम्न का मान ज्ञात कीजिए। पी ई अपान में एफ निकालना है, तो हमको चाहिए पी ई इंटरसेक्शन एफ बटा में पी एफ चाहिए। तो एक न्याय पासे को उछाला गया तो एक से लेकर छह तक उसमें आ सकती है समष्टि, एक दो तीन चार पाँच छह। तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे पी एफ निकालेंगे, तो पी एफ एफ क्या है दो तीन, तो दो तीन आ चुका है दो बार, टोटल कितना है छह, दो अपन छह कितना हो गया एक बटा तीन। और अब हम लोग निकालेंगे ई और इंटरसेक्शन एफ, ई और एफ में क्या कॉमन है, केवल केवल क्या कॉमन है तीन। इसका अब हम निकालेंगे probability, तो तीन एक बार आया है, टोटल कितनी समष्टियां हैं छह, निकल गया। अब फार्मूले में रख देंगे, तो यहां से यहां देखिए, तो पी ई अपन एफ में इसका मान है एक बटा छः और इसका मान है पी एफ का मान एक बटा तीन, ये हो गया तीन बटा छः, कितना आंसर आ गया एक अपन टू। पहला का आंसर आ गया वन अपन टू। अब हमको निकालना है इसी में पी एफ बटा ई निकालना है, तो पी एफ बटा ई में फार्मूला तो ये सेम रहेगा, ई इंटरसेक्शन एफ लिखें चाहे एफ इंटरसेक्शन ई लिखें, बस नीचे चेंज हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा पी ई। तो ई इंटरसेक्शन एफ या एफ इंटरसेक्शन ई का मान निकाल चुके हैं एक बटा छः, और पी ई का मान निकला है यहाँ पर, पी ई का मान नहीं निकाले थे, तो पी कितना बार है तीन बार, टोटल कितना है छः, तो पी ई यहाँ निकाल ले रहे हैं, तो हो गया तीन बटा छः, कितना आ गया एक बटा दो, तो हो गया एक बटा दो, दो चला गया ऊपर, दो बटा छः कितना आंसर आ गया एक बटा तीन। अब अगला देखिए पी ई बटा जी और पी जी बटा ई, तो आप निकाल लेंगे, हमको मालूम है, आप लोग होशियार बच्चे हैं, तो हम डायरेक्ट इसका आंसर लिख दे रहे हैं। निकाल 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 दें, निकाल नहीं पाएंगे आप लोग। पी ई का मान तो ऑलरेडी निकाल चुके हैं, पी ई का मान कितना है एक बटा दो, पी जी का मान निकाल लीजिए, जी एक दो तीन चार बार आया है, टोटल कितना है समष्टि छह, तो कितना हो गया दो बटा तीन। फिर हम लोग निकालेंगे जी ई, तो पी जी और ई में क्या कॉमन है, जी और ई में एक नहीं है, तीन है, पाँच है, यानी दो चीज कॉमन है। क्या क्या कॉमन है वो लिखिए, तीन और पांच, तीन और पांच। फिर इसका probability निकालना है, इसका probability निकाल लिए तो दो अवयव अब बटा कितने अवयव, छह अवयव, कितना आंसर आ गया एक अपान थ्री। अब निकाल लीजिए पी ई बटा जी निकालना है तो ऊपर रहेगा पी यूनियन जी या जी यूनियन जी इंटरसेक्शन ई, बात एक ही होगा। यूनियन बार बार हम कर रहे हैं, थोड़ा बोलने में बार बार दिक्कत हो जा रहा है, लेकिन आप उसको समझिए इंटरसेक्शन है, यूनियन ऐसे ऊपर होता है। पी जी तो इसका मान दिया है एक बटा तीन, जी इंटरसेक्शन ई लिखें चाहे ई इंटरसेक्शन जी लिखें, बात एक ही होता है। अब पी जी का मान कितना है दो बट्टा तीन, तो तीन से तीन कट गया, इसका आंसर आ गया एक अपान टू। इसी तरह आप लोग निकाल लेंगे, इसका मान आ जाएगा दो बट्टा तीन। तो इसमें कोई दिक्कत है नहीं। अब ये वाला क्वेश्चन देखिए, तीसरा में निकालना है हमको, तीसरा में हमको क्या निकालना है, पी यूनियन ए, ये यूनियन है यहाँ पे, यहाँ देखिए यूनियन है, तो इससे हम लोग निकालेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले हम लोग इसका फार्मूला अगर बनाएं पी, अच्छा ये टोटल बटा में होगा, इसका क्वेश्चन थोड़ा देख लीजिए, हाँ ये बटा में होगा पूरा ऐसे, यानी ये निकालना है ई यूनियन एफ बट्टा में जी, कैसे निकलेगा, इसका ऊपर रहेगा, इसके साथ नीचे का नीचे रहता है तो पी जी हो गया, और इसके साथ इसका इंटरसेक्शन रहेगा, तो पी ई यूनियन एफ का इंटरसेक्शन है किसके साथ, जी के साथ। तो पहले तो आप निकालिए ये ई यूनियन क्या निकालेंगे हम लोग, एफ निकालेंगे। तो ई यूनियन एफ, यूनियन कैसे निकलता है, दोनों को जोड़ दिया जाता है विदाउट कॉमन लिए। तो ई और एफ का, तो एक है इसमें एक नहीं है तो एक लिख लीजिए, तीन है इसमें भी तीन है तो तीन को लिख लीजिए, पांच इसमें इसमें नहीं है तो भी पांच को लिख लीजिए, दोनों जोड़ लिया गया। और दो इसमें है, दो नहीं है तो दो भी लिख लीजिए, यानी सभी चीजों को मिला देना है। तो एक है इसमें नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, लिख लीजिए, तीन इसमें भी है इसमें भी है तो तीन एक लिख लिए, दो इसमें इसमें नहीं दो लिख लिए, अब पांच इसमें इसमें नहीं तो पांच लिख लीजिए, दोनों को मिला दिए, एक दो तीन पांच हो गया। अब हम लोग निकालेंगे, क्या निकालेंगे, इसकी और इसका इंटरसेक्शन। तो जी क्या दिया है, जी दिया है दो तीन चार पांच, तो इन दोनों में कॉमन क्या है वो देख लीजिए। तो ए यूनियन एफ और इसका निकालना है इंटरसेक्शन जी, तो इन दोनों में कॉमन क्या है, दो है, तीन है, पांच, तो कितना हो गया दो तीन पांच, कितने अवयव हो रहे हैं तीन, तो इसकी probability निकालेंगे।
तो तीन बट्टा टोटल कितना था? छह, कितना आ गया? एक बट्टा दो। और हम लोग निकाल चुके थे पीजी पहले ही, तो ये हो गया एक अपन टू। और पीजी निकाल लिए थे, तो पीजी निकाले थे तो कितना आया था? दो बट्टा तीन आया था पहले ही। तो एक बट्टा दो दूनी चार हो गया, तीन चला गया ऊपर, दो से दो कट गया, तीन बट्टा तीन बट कटेगा नहीं, ये यहाँ जाएगा यहाँ जाएगा, तीन बट्टा चार, ये आंसर हो गया। इसी प्रकार से इसको निकालना है तो इसको भी देख लीजिए कैसे निकलेगा। पी ई इंटरसेक्शन एफ बट्टा में जी, तो इसका फार्मूला होता है नीचे का नीचे हो जाता है पी जी, और इसके साथ इन दोनों का इंटरसेक्शन हो जाता है पी ई और एफ में का इंटरसेक्शन निकालना है किसके साथ? जी के साथ। तो ई इंटरसेक्शन एफ निकाल चुके थे हम लोग, ई इंटरसेक्शन एफ नहीं निकाल चुके तो निकाल लीजिए इसमें, और एफ में क्या कॉमन है? ओनली थ्री। फिर इसका और जी का, जी क्या है? जी है दो तीन चार पांच, इसमें देखिए क्या कॉमन है, ई इंटरसेक्शन एफ में का इंटरसेक्शन निकालना है जी के साथ, तो दोनों में कॉमन देख लेंगे, तो दोनों में क्या कॉमन है? केवल व केवल अभी भी तीन कॉमन है। इसका probability निकाल लीजिए, तो एक अवयव है इसमें, टोटल कितना अवयव है? छह अवयव। तो यहाँ पे इसका मान निकल गया एक बटा छह, इसका मान निकला था दो बटा तीन निकला था, तो ये जहाँ गया यहाँ गया, तो एक तीन गुणा हो गया, छह दूनी बारह हो गया, तो कितना आंसर आ गया? एक बटा में चार। ये हो गया इसका क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन देखें, बारहवां नंबर। तो मान ले जन्म लेने वाले बच्चे का लड़का या लड़की होना समसंभाव्य है, मतलब समसंभावी घटना है। मैथ के अनुसार मान सकते हैं, बट केमिस्ट्री बायोलॉजी के अनुसार ये नहीं मान सकते हैं, क्योंकि चौवालीसवां जोड़ा या बाईसवां जोड़ा जो होता है उसमें अलग होता है, क्रोमोसोम जो पढ़े हैं आप लोग, तो मैथ के हिसाब से मान सकते हैं बच्चे होने की संभावना इसमें फिफ्टी फिफ्टी है इसमें क्वेश्चन में। तो यदि किसी परिवार में दो बच्चे हैं, तो दोनों बच्चों के लड़की होने की प्रतिबंध प्रायिकता क्या है? सह प्रतिबंध प्रायिकता पूछ रहा है लड़की होने की। यदि यह दिया है सबसे छोटा बच्चा लड़की है, यह दिया है यानी यह जेड एफ है, और क्वेश्चन क्या है? दोनों बच्चों के लड़की होने की सह प्रतिबंध प्रायिकता है। तो पहले तो हमारे कितने बन रहे हैं sample space, एक हो सकता है दोनों बॉय हो, एक हो सकता है एक बॉय दूसरा गर्ल, एक हो सकता है गर्ल दूसरा बॉय, या दोनों क्या हो सकते हैं गर्ल। ये हो गया हमारा कुल sample space की संख्या, कुल प्रविष्टियों की संख्या। अब हम देख रहे हैं दोनों बच्चों के लड़की होने की सप्रतिबंध प्रायिकता क्या है, यानी ई है दिया है पहले क्वेश्चन में कि दोनों बच्चे क्या है लड़की, यानी जी जी, ये दिया है। पहले क्वेश्चन में क्या दिया है, सबसे छोटा बच्चा लड़की है, तो मान लीजिए पहला बच्चा जो है वो है सबसे छोटा बच्चा लड़की है, सबसे छोटा बच्चा मतलब दूसरा बच्चा की बात करना है, तो ये हो गया गर्ल, पहला मान लीजिए बुआ है, ये हो गया। या दोनों क्या हो गया, दोनों गर्ल हो सकता है, क्योंकि हमको तो छोटे बच्चे से मतलब है ना, दूसरे से बस मतलब है। दोनों क्या हो सकता है जी, बस यहाँ पर बी नहीं होगा क्योंकि दूसरा बच्चा हमको ये वाला बी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर हमको सबसे छोटी बच्ची लड़की मानना है, तो ये हो गया, यानी ये नहीं होगा, तो ये दो ही कंडीशन है। तो इसका निकाल लीजिए, इसमें इसको देखते हैं तो एक ही है, अब बट्टा दो, तो यानी आंसर डायरेक्ट हो गया इसका पहले का एक बट्टा दो, लेकिन बाय द फार्मूला हम लगाएंगे इसको, तो पीई निकाल लीजिए, यहीं से निकाल ले रहे हैं। पीई क्या हो जाएगा, एक है, टोटल कितना है चार, पीएफ निकाल ले रहे हैं, दो है, टोटल कितना है चार, कट गया एक बटा दो, दोनों का इंटरसेक्शन निकाल लिए तो दोनों में केवल एक ही कॉमन है, तो हो गया जी जी, इसका हम निकाल लिए probability, तो ई एफ, तो कितना है एक, टोटल कितना है चार, एक अपान फोर। अब निकालेंगे P E F on F, या ये सबसे ये दोनों बच्चों के लड़के होने की सप्रतिबंध प्रायिकता, तो ये हो गया आपका P E intersection F अपान में पी एफ, तो पी इंटरसेक्शन एफ का मान कितना है वन बाई फोर, इसका मान कितना है वन बाई टू, ये चला गया यहाँ पे, चला गया यहाँ पे, तो दो अपान में चार आ गया, आंसर आ गया वन अपान में टू, जो कि हम ऑलरेडी यहाँ पे दिखा दिए हैं आपको। पहला क्वेश्चन हो गया। अब दूसरा क्वेश्चन इसका देखिए, न्यूनतम एक बच्चा क्या है, लड़की है, कम से कम एक बच्ची उसमें लड़की है, अधिक से अधिक से मतलब नहीं है, कम से कम। तो ई तो अभी भी वही है जो था पहले, दोनों बच्चों के लड़की होने की संभावना, तो जी कामा जी, और यस तो वही चारों है अभी भी, B B, B G, G B और जी जी। एफ इस बार बदल गया, न्यूनतम एक बच्चा लड़की है, कम से कम उसमें एक बच्चा लड़की है, ये नहीं होगा, बाकी सब होगा, बी जी, जी बी और जी जी। इसमें इसको देखना है तो इसका आंसर आ गया इस बार तीन, एक है ना इसमें, तो एक बट्टा तीन लगा दीजिए। इसका probability निकालिए पी ई, तो ये हो गया एक है, टोटल चार है, एक पॉइंट चार। इसकी probability निकालिए पी एफ, टोटल तीन है, इसमें टोटल कितना है चार। अब उन दोनों का निकालेंगे हम लोग इंटरसेक्शन, तो दोनों का इंटरसेक्शन में एक ही कॉमन है जी जी, इसका निकालेंगे probability, तो ये हो जाएगा एक बटा चार। फार्मूला निकाल लीजिए P E F one F, P E intersection F upon में पी एफ, तो ये हो गया, इसका मान है एक अपान चार, इसका मान है तीन अपान चार, एक बटा चार तीन बारह, कितना मान कट गया एक बटा थ्री, आंसर आ गया।
अब हमारा क्वेश्चन अगला है, एक प्रशिक्षक के पास, अब क्वेश्चन लिखेंगे नहीं, थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है ये, सुन लीजिए क्वेश्चन आप लोग। एक प्रशिक्षक के पास 300, अच्छा इसको स्क्रीन पर हम क्वेश्चन दे देंगे आपको, स्क्रीन पे क्वेश्चन इसका मिल जाएगा। एक प्रशिक्षक के पास, एक टीचर के पास, ये क्वेश्चन नंबर तेरह है, एक टीचर के पास 300 सत्य असत्य प्रकार के आसान प्रश्न, आसान क्वेश्चन है, 200 सत्य असत्य मतलब ट्रू फॉल्स कठिन प्रश्न, और 500 बहुविकल्पी, 500 एमसीक्यू प्रश्न, ये भी आसान है, और 400 बहुविकल्पी यानी 400 बहुविकल्पी एमसीक्यू, ये है कठिन प्रश्न। यदि प्रश्नों के संग्रह में से एक यादृच्छिक, इसमें से रैंडमली चुना जा रहा है, तो एक आसान प्रश्न की बहुविकल्पी होने की प्रायिकता क्या है? यानी एक आसान प्रश्न होने की, होने के की एक आसान प्रश्न की बहुविकल्पीय होने की प्रायिकता क्या है? ठीक है, तो टोटल पहले तो हम निकाल रहे हैं कुल कितने प्रश्न हैं, यानी यस, यानी यस निकाल रहे हैं, कुल प्रश्न संख्या तीन दो पांच पांच दस चौदह, कितना हो गया चौदह सौ। आसान प्रश्न किसने है इसमें, आसान प्रश्न है तो एन ई, इसे ई मान ले रहे हैं, तो आसान प्रश्न इसमें है तीन सौ और पांच सौ, कितना हो गया आठ सौ। अब हम देखेंगे यफ, यफ मतलब क्या है एमसीक्यू, आसान प्रश्न हो गया ये, एमसीक्यू कितने हैं, यफ की संख्या कितना है एमसीक्यू नौ सौ, कितना हो गया नौ सौ। तो हम निकालेंगे यहां से पीई, पीई क्या होता है अनुकूल संख्या 800 बट्टा टोटल संख्या 1400। ये क्या होता है पीएफ अनुकूल संख्या 900 बट्टा में टोटल संख्या, दो से कट गया चार बार में सात बार में, कितना आ गया फोर अपान सेवन, कटेगा नहीं नौ अपान चौदह। अब इन दोनों में कॉमन देखेंगे तो कैसे निकलेगा, ई क्या है, ई मतलब है आसान प्रश्न, आसान प्रश्न कितने आसान प्रश्न 300 सत्य सत्य ट्रू फॉल्स वाले और 500 क्या वाले एमसीक्यू वाले। एनएफ क्या है, एनएफ एमसीक्यू, तो एमसीक्यू कितने आसान है, कितने आसान एमसीक्यू है, पाँच सौ एमसीक्यू आसान है, पाँच सौ एमसीक्यू क्या है, आसान है। तो हमारा इन दोनों में कॉमन कितना हो गया, पाँच सौ। कितना कॉमन हो गया, पाँच सौ एमसीक्यू क्वेश्चन आसान से आसान है। बाकी इसका भी निकाल लेंगे probability, ये ना पाँच सौ एमसीक्यू का आसान, आसान है और बाकी चार सौ कठिन है, चार सौ कठिन है इसमें एमसीक्यू। तो इसमें क्या हो गया, इसका probability निकालेंगे ई इंटरसेक्शन एफ, तो ये हो जाएगा पाँच सौ बटा टोटल कितने क्वेश्चन है, चौदह सौ, तो ये हो गया फाइव पॉइंट फोर्टीन। तो ये लगा लीजिए फार्मूला, आ जाएगा आंसर पी ई अपान एफ का, तो पी ई एफ अपान में पी एफ, तो ये निकल गया फाइव पॉइंट फोर्टीन, ये अब निकल चुका है नाइन अपान फोर्टीन, फोर्टीन से फोर्टीन कट गया, फाइव अपान नौ आंसर हो गया। एक बार और इस क्वेश्चन को आप लोग समझ लीजिए, इसको मिटका दे रहे हैं, बाकी इस चीजों को समझाना है बस। आसान प्रश्न की एमसीक्यू होने की प्रायिकता। आसान प्रश्न जो है, पहली बात यह प्राथमिक हमारा है, यानी ई है, ई क्या है, आसान प्रश्न। और जेड क्या है कि वो एमसीक्यू हो, जेड क्या, जेड कह रहे हैं, एफ क्या हो, एमसीक्यू होने की। तो ई कुल कितने हैं, कितने आसान प्रश्न हो गए हैं, तीन सौ, पांच सौ, तो एन ई निकल गया आठ सौ। एमसीक्यू कितने हैं, चार सौ, पांच सौ, तो एमसीक्यू कितने हो गए आपके, चार सौ और पांच सौ, कितने हो गए, नौ सौ। अब इससे तो दोनों निकाल लिए प्रायिकता दोनों का, लेकिन इन दोनों में कॉमन क्या है, आठ सौ में क्या चीजें हैं, आठ सौ में है आपका तीन सौ आसान है ट्रू फॉल्स और पांच सौ आसान है एमसीक्यू। ये एन एफ मतलब क्या है, एमसीक्यू होने की, एमसीक्यू होने के मतलब चार सौ एमसीक्यू कठान कठिन है और पांच सौ एमसीक्यू क्या है, आसान है। तो इन दोनों में यही कॉमन है, यानी एन ई और एफ निकालेंगे तो कितना आएगा, पांच सौ। फिर इसका एन निकाल लेंगे, लगा लीजिएगा आप लोग। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा फोर्टीन, फोर्टीन था ना, थर्ड तेरहवां नंबर था। अब अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, लिख दिया जाए इसको भी, ठीक है लिख दे रहा। यह दिया है कि दो पासों को फेंकने पर प्राप्त संख्या भिन्न भिन्न है। दो पासों को फेंक रहे हैं तो भिन्न भिन्न संख्या है। पहली बात यह दिया है, यानी यह है आपका एफ। दो पासों को फेंकने पर प्राप्त संख्या क्या है? भिन्न भिन्न मतलब अलग अलग है। यह निकालना है या ई निकालना है, दोनों संख्याओं का योग जो है चार हो। क्या हो? चार। चार हो, अधिक नहीं, चार हो। तो इसमें हम सबसे पहले दो पासा फेंकते हैं। पासा में लगता है छह के पावर एन, जितना बार फेंकिए आप। तो दो बार फेंका गया तो छह के पावर दो कितने बनेंगे? छत्तीस। कुल समष्टियों की संख्या यानी एन एस का मान निकल गया छह इंटू छह मतलब कितना हो गया? छत्तीस। अब ई देखते हैं दोनों संख्याओं का योग चार हो। दोनों संख्याओं का योग चार हो और अलग अलग प्राप्त हो, यानी एक हो सकता है एक कामा थ्री, एक हो सकता है थ्री कामा एक, एक हो सकता है दो कामा दो, बस। यानी कितने ई हो रहे हैं? तीन। कितने हो रहे हैं? तीन। तो हम लोग इसका probability निकाल लेंगे। तीन टोटल कितना है? छत्तीस। कितना कट गया? बारह बार में। अब देखिए हम लोग निकालेंगे एफ। एफ क्या है? दो पासों को फेंकने प्राप्त संख्या भिन्न भिन्न है, मतलब एक एक नहीं होगा, दो दो नहीं होगा, तीन तीन नहीं होगा, चार चार नहीं होगा, पांच पांच नहीं होगा, छह छह नहीं होगा। तो बचा तीस, छत्तीस में से तीस बचा तो कितने होंगे? तीस। यानी एक दो एक तीन ऐसे होते रहेंगे, एक चार एक पांच एक छह, एक एक को छोड़ के स्टार्ट होगा, यानी कितने बचेंगे? तीस। तो यानी एफ का मान कितना निकल गया? तीस। तो probability निकाल लेंगे हम लोग इसका, probability ऑफ एफ। तो कितने अवयव हैं? तीस, टोटल कितना है? छत्तीस। तो भाग दे दीजिए, पांच से काट दीजिए, छह पच्चीस तीस, छह छह छत्तीस। अब इन दोनों में क्या कॉमन है? एन एफ इंटरसेक्शन ई या ई इंटरसेक्शन एफ, ये सब होगा इसमें क्योंकि दोनों अलग अलग है। तो तीन तीन ही कॉमन है, या यही निकाल लीजिए। तो एक कामा तीन होगा, थ्री कामा एक होगा, दो कामा दो होगा, अलग अलग। ये नहीं होगा, ये इसमें नहीं होगा, दो ही होगा, क्योंकि अलग अलग होनी चाहिए, सेम नहीं होने चाहिए, भिन्न भिन्न होने चाहिए, तो दो होगा। तो P इसका निकालेंगे E इंटरसेक्शन F, तो कितने हैं? दो, टोटल कितना है? छत्तीस। कट गया कितने बार में? एक बट्टा अठारह बार में। तो P E बट्टा F निकालेंगे तो P E इंटरसेक्शन F बट्टा में P F, तो ये हो गया इंटरसेक्शन F वन अपन अठारह, और P F का मान कितना है? पांच बट्टा छह। छह से कट गया तीन बार में, ये चला गया यहाँ पर, ये चला गया यहाँ पर, तो ये आ गया आंसर एक बट्टा पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, आंसर हो गया। अब हमारा पंद्रहवा क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन देखिए, ये लास्ट क्वेश्चन है इसका थ्योरी का। एक पासे को फेंकने विचार कीजिए, यदि पासे पर प्रकट संख्या तीन का गुणज है, तीन का गुणज मतलब या तो तीन है ना तो छह है, तो पासे को पुनः फेंकें और अगर कोई अन्य संख्या प्रकट हो तो सिक्का उछालें। अगर पासे को फेंकने में तीन आ रहा है या छह आ रहा है तो फिर पासे को फेंकिए, लेकिन अगर तीन छह के अलावा कोई और संख्या आ रही है तो फिर एक सिक्का उछाला जाए। ये कहानी है। तो समष्टियों की संख्या क्या है कि मान लीजिए पहले बार तीन आ गया तो उसके साथ कोई और अंक आ गया, तो तीन के साथ क्या आ सकता है, मान लीजिए तीन के साथ एक आ गया, फिर पहले बार तीन आ गया, फिर दो आ गया, फिर तीन आ गया, फिर तीन आ गया, फिर तीन आ गया, चार आ गया, फिर तीन आ गया, पांच आ गया, फिर तीन आ गया, छह आ गया। इसी तरह छह पहले बार आ गया, छह एक, छह टू, छह तीन, छह चार, छह पांच, छह छह। ठीक है, अब तो तीन का कोई गुणज है नहीं। अब अगर मान लीजिए एक आ रहा है, एक आ रहा है तो सिक्का उछालिए। क्या उछालिए? सिक्का। तो सिक्का उछालेंगे तो हेड आ सकता है उसके साथ, फिर एक आया तो उसके साथ टेल आ सकता है, फिर एक खत्म कर दीजिए, फिर दो कीजिए तो दो के साथ हेड आ सकता है, दो के साथ टेल आ सकता है। तीन तो ले चुके हैं, तीन आएगा तो सिक्का उछालना ही नहीं है, तो फिर चार आएगा, चार के साथ सिक्का उछालना यह आ सकता है या चार के साथ टेल आ सकता है। फिर मान लीजिए पांच आ गया पासे पे, फिर सिक्का उछालें। जब भी पासे पर तीन और छह के अलावा कोई अन्य संख्या आएगी तो हमको सिक्का उछालना है। तो पांच के साथ हेड आ सकता है सिक्के पे या टेल आ सकता है। छह से तो है नहीं, छह से पे तो सिक्का उछालना नहीं है, तो कितने बन गए, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, कुल कितना संख्या हो गया, बीस। घटना न्यूनतम एक पासे पर तीन प्रकट होना दिया है, यानी यह दिया है आपका एफ का मान। तो ई पहले देखिए, तो घटना सिक्के पर पट प्राप्त होने का सह प्रतिबंध ज्ञात कीजिए, यानी ई क्या है, सिक्के पर पट, पट, सिक्के पर पट मतलब टेल, सिक्के पर टेल ये किसमें है, इसमें है, इसमें है, इसमें है, तो ये लिख लीजिए वन टी, दो टी, थ्री, थ्री तो होगा नहीं, फोर टी और फाइव टी। तो इसका probability निकाल लीजिए, तो चार है, टोटल बीस है, निकल गया एक बटा पांच। अब हम एफ निकालेंगे। एफ क्या है, क्या दिया है, न्यूनतम एक पासे पर संख्या तीन प्रकट हो रही है, पासे पर संख्या तीन प्रकट हो रही है, न्यूनतम एक, एक पर, यानी ये हो गया एक दो तीन चार पाँच छह, तीन प्रकट हो रही है, तीन ही। तो एफ क्या हो गया, three comma one, three comma two, three comma three, न्यूनतम एक, कम से कम एक, three comma four, three comma five, three comma छह, छह से मतलब ही नहीं हमको, तीन ही बोल रहा है। तो इसका probability निकाल लेंगे तो पी एफ का मान निकल गया। टोटल कितना है, टोटल इसमें देखिए टोटल कितना है छह, टोटल कितना है बीस, काट दीजिए तीन अपान में दस, नहीं एक साथ है क्या, तीन एक, तीन दो, तीन तीन, तीन चार, तीन तीन, तीन पाँच, तीन छह। अच्छा न्यूनतम दूसरे पे भी तो आ सकता है तीन, तो दूसरे पे तीन आ सकता है। इसमें देखिए ये वाला कंडीशन, तो छह तीन न्यूनतम मतलब किसी भी एक पर तीन आए, तो एक यहाँ है, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ है और एक यहाँ पे सात, एक दो तीन चार पाँच छह सात, कितना हो गया सात अपान में बीस। दोनों में क्या कॉमन है, दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, दोनों में कुछ कॉमन है नहीं, तो E union F equal to हो गया जीरो या फाइव हो गया, कुछ कॉमन नहीं है तो इसकी probability निकालेंगे तो कोई कॉमन ही नहीं है, जीरो हो गया बटा टोटल तो कितना हो गया जीरो। तो अब प्रायिकता निकाल लीजिए P E by F, P E by F अभिष्ट प्रायिकता इसको लिखते हैं, तो ये हो जाएगा पी ई एफ बट्टा में पी एफ। ये सब लिखते हैं कि ई एफ क्या क्या दिया है इसमें, तो ये हो गया आपका जीरो बट्टा में टोटल कितना है पी एफ का मान सात बट्टा बीस, तो ऊपर जीरो है तो उसे कोई मतलब नहीं है, कितना आ गया जीरो। तो ये हमारा हो गया पंद्रह क्वेश्चन समाप्त। दो क्वेश्चन एमसीक्यू हैं, दोनों क्वेश्चन को भी देख लिया जाए। यदि पी ए एक बटा दो है और पी बी जीरो है तो पी ए बटा बी क्या होगा? ए है जीरो, डी है वन अपन टू, सी है परिभाषित नहीं और डी है एक। तो पी ए में हाफ है, हाफ probability है, पी बी की probability जीरो है, पी ए बाई निकालना है, तो P A by B equal to हो जाएगा P A union B अपान में इंटरसेक्शन अपान में क्या हो गया पी बी। तो पी बी का मान कितना है, जीरो है, तो जब पी बी का मान जीरो है तो यहाँ पे जीरो रखेंगे तो हो जाएगा अनंत। क्या हो जाएगा अनंत, मतलब ये क्या हो गया परिभाषित नहीं है।
अगला देखते हैं, यदि ए और बी दो घटनाएं इस प्रकार है, इस प्रकार हैं, यदि पी ए बटा बी जो है बराबर है पी बट बी बटा ए के और वो जीरो के बराबर नहीं है, तब ए दिया है, ए बी का उपसमुच्चय है लेकिन ए बी के बराबर नहीं है, बी ए बी के बराबर है, सी ए और बी का इंटरसेक्शन फाई है और डी पी ए जो है पी बी के बराबर है। तो यही सही है प्रॉपर्टी से, पी ए पी बी के क्या है बराबर है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। अगले हम सेकेंड या थर्ड लेक्चर में, थर्ड वीडियो में हम लोग देखेंगे अपना तेरह पॉइंट टू। धन्यवाद। वीडियो।